ठीक लोग अपने घर के बाहर लिखवा लेते हैं कुट्टों से सावधान मतलब इस घर में कुट्टे रहते हैं इसका क्या रच हुआ किसी के घर के द्वार पर लिखा है कुट्टों से सावधान इसका मतलब क्या हुआ यहां कौन रहता है कुट्टे रहते हैं को इसका मतलब तो क्या हुआ है मतलब तो यह निकल रहा है। साफधान रहना कभी भी जपट्टा उसकते हैं। का यह कुट्तों का गर है। आप मैंसे किसे ने लिखवा का निन रखतों? कुट्तों से साफधान है। पहले ऐसा होता था कुट्त घर में दा गलियों और गाय घर के अंदर होती चाहिए अब कल्यो गा गया State Thena रह रहे हैं गायe फुट नप गूम रही है यह तो कल्य बर इस लिए好的 Het Episode क निकालने चाहिए गली के कुत्तों को खिलाओ पिलाओ तो पुण्य भी मिलेगा घर कुत्तों को पहले उस घर में गाय के ही चरण पड़ते हैं कुट्टे के नहीं इसलिए गाय माता है गावो विश्वश्य मातरा एक सज्जन ने हम से घर में यदी गाय रखे हैं तो अच्छा है नहीं रखे तो गउशालाओं में जा करके गाय को चारा गुड़ अपने हाथ से जो आप दे गी मिलेगा बाजार में जो दूद मिलता है उसके क्रीम निकाल ली जाती है वह दूद तो एक प्रकार का छांच है आपको पता है अजकल दूद से क्रीम निकाल ली जाती है पता है यह प्रोसेस कैसे होता है एक मसीन आती है उसमें दूद डालो तो दूद अलग हो जाता है उसमें जो मक्खन क्रीम होती है, वो निकल जाती है, उसका घी बना लिया जाता है, और वो दूद आपको मैस दिया जाता है, 50 रुपे लीटर, उसका अचली चीज तो निकाल ली गए, इसलिए आप समय के पहले वो ड्धे हो जाते हैं, समय के पहले आप बिमार पढ़ जाते ह क्योंकि आप अच्छी चीजें खाते ही नहीं, इसलिए आपको क्या खाना चाहिए, शुद्ध दूद, और शुद्ध दूद कम में लेगा जब आप अपने घर में गूमाता, सुद्ध देसी गाये, रखेंगे, गाये की सेवा करना चाहिए, घर में पालें, भैसे और कूड़ा, आजकल तो लोग कुटा पलते, पचास पचास, हजार रुपे का कुटा, लाख लाख रुपे का कुटा, कुट्ते का गोवर काम नहीं आता, साहब, गाये का गोवर काम आता, और तो सक कूण बढ एक जी चोड़ा, पी कर दूध मुझे क्यों छोड़ा गौपालने कर बनो गौारिया हमने का भाई अपनी अपनी समझ की बात गाय तुमारे लिए हो सकती है जानवर हमारे लिए तो वह माता है कैसे जैसे गंगा का जल तुमारे लिए सामान या पानी हो सकता है जैसे गंगा हम सब के लिए माता है तुलसी तुमारे लिए सामान या पौधा हो सकता है पर तुलसी हमारी माता तुलसी आपके लिए सामान्य पौधा हो सकता है तुलसी हमारे लिए माता है गंगा का जल तुमारे लिए सामान्य जल हो सकता है गंगा हमारी माता है गाए सामान्य पसुओं की तरह तुम्हें जानवर की रूप में दिख सकती है पर हमारी स्रद्धा हमारी भावनाएं कहती हैं कि गाये हम सब को मा के बाद यदि हमने किसी का दूद पिया है तो गाये का पिया है इसलिए यदि वो मा है तो ये भी मा है हमने और किसी का दूद ना पिया गाये के दूद तो बकरी का भी होता है सर्वोत्तम कहते हैं गाय का दूध संकूर्ण आहार होता है बच्चे का यह जो क्वालिटी है यह केवल गाय दूध तो बक्री भी देती है पर बक्री के दूध में वो गुण नहीं है